है एव्याइज डॉक्तर देविंध राटो ये वालकम टु मौडरन हर्थ एंड नूट्रिशन बात करेंगे अज बाइव आपके में बाहने की बाइव आपके हेर के लिए और अगर जरूरी है तो उसके कितनी बातरा आपको body के अंदर या फिर आपको diet के थ्रू आपको लेना चाहिए क्या आपको byotin के supplements की जरुरत पड़ती है अगर आपको hair loss है या फिर अगर आपको गंजापन स्टार्ट हो चुका है तो क्या सिर्फ और सिर्फ byotin आपकी help कर सकता आज विशेपर चर्चा करेंगे देखा जाए तो एक water soluble vitamin है जो कि आपकी body को daily needs रहती है ठीक है daily needs मतलब आज आपने लिया आपको daily need रहता है body के साथ मतलब जैसे आप पानी पीते जाते हो body के साथ excrete होता जाता है body को जितना absorb करना होता है वो absorb कर लेती है और बाकी वो excrete हो जाता है vitamin B का एक vitamin B category में आता है vitamin H B कहते हैं यह चीज आपको पता नहीं होगी please no doubt ठीक है vitamin H B Biotin को कहा जाता है अब Biotin क्या करता है बालो के लिए Biotin क्या है कि एक जो हम बात करें hair हो गया nails हो गया ठीक है यह क्या होता है हमारे collagen protein और kiretin protein से बना होता है तो kiretin का जो infrastructure होता है उसमें Biotin का ब provide करता है आपके hair के लिए hair shaft को बनाने में और बात करें अगर हम hair की जो length होती है उसको बनाए रखने में hair की thickness को importance करने में तो kiretin का बहुत जादा रोल होता है इसलिए आपने देखा होगा kiretin mask आता है kiretin treatment होता है kiretin का shampoo जाते हैं ठीक है तो Biotin एक तरह से देखा जाए तो एक infrastructure त्यार करता है infrastructure मतलब एक थोड़ा बहुत उसका रोल रहता है कि वह kiretin protein का एक तरह से जो निर्मान होता है बनावट होती है उसमें बनाना जो होता है उसमें थोड़ी help रहती है अब बात करते है studies क्या कहती है studies अगर बात करें कि Biot की particular relatable hair loss related studies की क्या हुई है तो अभी तक सिर्फ दो studies हुई है ठीक है उसमें से भी बात करते हैं कि क्या result निकलने को देखने को मिले हैं तो बहुत common अगर बात करें तो इतने evident result नहीं देखने को मिले हैं कि सिर्फ और से Biotin आपकी लिए इतना helpful रहेगा कि आपके पूरा hair loss को रोग दे या फिर hair growth आपको particular करना पड़े ठीक है मतलब hair growth जो है उसे वह पूरी तरह से promote कर सके ठीक है तो एक particular जो भी studies थी उसमें यह चीज़े देखने को मिली है और next thing क्या होती ही कि लोग क्या करते एक्स्ट्रा बायोटिन लेते हैं कोई 10,000 microgram of nutrient Biotin का capsule Amazon से मंगा लिया कई से भी मंगाली स्टार्ट कर लेते हैं लेकिन आप बिना डॉक्टर की सला के Biotin स्टार्ट ना करें नॉर्मल आपकी डाइट में अनो Biotin होता है until unless आपको कोई problem नहीं है तो next thing अब बात करते हैं क्या food रहते हैं जिसमें Biotin आपको अच्छी मात्रा में मिलता है तो Biotin जितने भी एग होता है एक का योग में प्रेजेंट होता है एक चीज़ देखी होगी एक और मैंने एक पॉइंट बताता हूं कि एक का जो रहता है आप अगर एक खाते हो तो कई लोग सिर्फ एक भाइट खाते तो आपको Biotin नहीं मिल रहा है आपको Biotin लेने के लिए रखें आप 30 to 70 का रेशो रखें अगर आप मान के चलो पांच एक खा रहें तो दो का आप एट लिस्ट वर नोटू का एक योग भी जो रहता है फुल एग आप खाएं ठीक है कॉलेस्ट्रोल मेंटेन करके रखें अपना कॉलेस्ट्रोल चेक अप करवात रहें अब बात कर जैसे जो ग्रीन वेजीटेबल सोती उनमें भी बायोटिन और वाइटमिन भी अच्छी मातरा में फॉलिक एसिट्स के साथ बायोटिन भी कई अच्छी मातरा में मिलता है जितने भी फ्रूट्स रहते हैं मैग्जिमल नमबर और फूट्स कंटेंट्स ऑफ नैचुरल वाइ रिजल्ट हमें अच्छे देखने को मिलेंगे तो हैर शेडिंग जो रहती है उसको प्रिवेंट करने में और नैचुरल हैर डोथ करने के लिए कितना रेस्पॉंसिबल रहता है ठीक है तो यह था व्यूव ऑन बायोटिन फॉर हैर होप सो जरूर आपको पसंदा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए सबस्क्राइब कर दीजे चैनल को और अगर आपका कोई भी कुश्चन हो रिलेटेड टू बायोटेन रिलेटेड टू हैर लॉस या आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाते हैं हैर लॉस का तो आप ज़रूर हमें वाट्सिप पर मैसेज कर सकते हैं या फिर आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर फॉलो करके अपनी स्टोरी में टैक कर दीजेगा मैं आपके कॉश्चन का ज़रूर जवाब दूँआ थैंक्यू सो मच गाईस जय हिन जय भारत